नमस्कार दोस्तों, कहा जाता है कि दूध में सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो व्यक्ति के लिए ज़रूरी है, लेकिन अगर आपको दूध नापसंद है तो पनीर से बेहतर आपके लिए और कुछ नहीं हो सकता। पनीर को लेकर लोगों के मन में अक्सर ये कन्फ्यूज़न रहता है कि इसे खाना हेल्दी है या नहीं। आयुर्वेद के अनुसार पनीर अगर संतुलित मात्रा में खाया जाए तो वह फायदेमंद है, लेकिन अगर ज़्यादा फैट वाला ज़्यादा पनीर खाया जाए तो नुकसान भी कर सकता है। तो आइए हम आपको पनीर खाने के फ़ायदे और पनीर खाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इसके बारे में बताते हैं। तो आइए सबसे पहले इसके फ़ायदों के बारे में जानते हैं। पनीर में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। प्रोटीन से मांसपेशियां मजबूत होती है। पनीर के सेवन से बच्चों के शारीरिक और मानसिक विकास में सहायता मिलती है। पनीर कैल्शियम का एक अच्छा माध्यम है। इससे हड्डियों और दांतों को मजबूती मिलती है। पनीर में विटामिन डी प्रचुर मात्रा में होता है। विटामिन डी शरीर के लिए एक आवश्यक तत्व है। जिन लोगों को वजन घटाना हो उनके लिए भी पनीर बहुत फायदेमंद है। साथ ही ये डायबिटीज के मरीजों के लिए भी अच्छा होता है। इसमें ओमेगा थ्री भी पाया जाता है जो मानसिक विकास में सहायक होता है। इसमें कई ऐसे खनिज होते हैं जिनकी शरीर को आवश्यकता होती है। पनीर खाने से ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल का स्तर संतुलित रहता है। एक्सरसाइज के कुछ घंटों बाद पनीर खाना सबसे बेहतर होता है। पनीर के नुकसान के बारे में बात करें तो अगर पनीर बनाने का दूध पाश्चुराइज नहीं है या पनीर कच्चा खा रहे हैं तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की संभावना बढ़ जाती है। अगर पनीर बनाने में होल मिल्क का यूज़ हुआ है तो इसमें कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ने की समस्या हो सकती है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। हेल्थ और फिटनेस से संबंधित वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।